हाई फ्रेंड आपका स्वागत है हमारे यूटूब चाइनल में आज की इस वीडियो में मैं आपको लाप्टाप, डेश्टाप या पीसी में स्काइब डाउनलोड करके इंस्टॉल कैसे करते हैं मैं आपको सिंपल स्टेप में बताने वाला हूँ सबसे पहले आप ब्राउजर पे राइट किलिक करके ओपन पे किलिक कीजिए ओपन पे किलिक करने के बाद सर्ज बार में टाइप कीजिए स्काइब उसके बाद स्काइब को सर्ज कीजिए स्काइब को सर्ज करने के बाद डाउनलोड स्काइब पे किलिक करने के बाद स्याइट ओपन हो जाएगी, उसके बाद getting Skype for Windows 10 & 11 पर क्लिक कीजिए उसके बाद Allow Always पर क्लिक कीजिए उसके बाद Open पर क्लिक कीजिए ओपन पर क्लिक करने के बाद 這樣的 Byte गेट पर क्लिक कीजिए, गेट पर क्लिक करने के बाद आपके laptop, desktop या PC में Skype download होके install होना स्टार्ट हो जाएगा थोड़ा वेट कीजिए उसके बाद open पे किलिक कीजिए open पे किलिक करने के बाद थोड़ा वेट कीजिए उसके बाद let's go पे किलिक कीजिए उसके बाद आपके id पासवर्ड से sign in कीजिए sign in करने के बाद थोड़ा wait कीजिए उसके बाद continue पर click कीजिए continue पर click करने के बाद फिर से continue पर click कीजिए उसके बाद turn on पर click कीजिए उसके बाद यहां से आप theme select कीजिए theme select करने के बाद continue पर click कीजिए continue पर click करने के बाद permission में yes कीजिए यस पर किलिक करने के बाद आपके laptop, desktop या PC में Skype डाउनलोड होके इंस्टाल हो गया उसके बाद आप यूज कर सकते हो दोस्तों इसी तरह से आप Windows 7, Windows 10 या Windows 11 सभी आपरेटिंग सिस्टम में सेम प्रोसेस से Skype डाउनलोड करके इंस्टाल कर सकते हो दोस्तों